पलक पुर्सवानी बिग बॉस के घर से जब से बाहर निकली है एक के बाद एक शौकिंग खुलासे कर रही है इस बार बिग बॉस OTT सीजन 2 में पलक पुर्सवानी और अविनाश सचदेवा का रिष्टा काफी ज्यदा सुर्खियां बटोर कर गया है ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा हाला कि पलक पुर्सवानी घर से बाहर आ गई है और घर से बाहर आने के बाद एक के बाद एक एक एक्स्प्लोजव इंटर्व्यूज दे रही है उन इंटर्व्यूज में वो अक्सर अभिनाश सचदेवा के बारे में बात करती नज़र आई है और ऐसे में उनका एक और एक्स्प्लोजिव इंटर्व्यू सामने आया है जिसमें उन्होंने अपने ब्रेकप के बारे में बात करते हुए एक शौकिंग खुला सकिया है दरसल अपने पेरेंट्स के रियक्शन पर बताते हुए उन्होंने बताया कि किस तरह उनके और अभिनाश के ब्रेकप पर उनका रियक्शन रहा था आपको बता दें कि पलक पुरसुवानी और अभिनाश सचदेवा इंगेजमेंट भी कर चुके थे एसबर रिबोर्ट्स इन दोनों के लिए यही कहा जाता है कि यह दोनों इंगेज थे और जल्द से जल्द शादी के बंधन में बंधने वाले थे लेकिन इससे पहले ही पलक पुरसुवानी को और बिनाश की चीटिंग के बारे में पता चल गया इन फैक पलक की दोस्ति तक इस बात को क्लेम करती नजर आई है कि भई आफ्टर इंगेजमेंट भी अविनाश ने उनको चीट किया इस बात को जब पलक ने कंफरेंट करने की कोशिश की तो उन्होंने बताया कि किस तरह वो पहले ही इस रिष्टे को खत्म कर चुके हैं अपने साइट से अब ऐसे में इस इंट्रवी में उन्होंने कहा है कि उनके पापा को अल्मस्ट हार्ट इटेक आया था जब उन्हें पता चला था कि उनका ओर अविनाश का ब्रेक अप हो चुका है आपको बता दे कि पलग पुर्सुवानी अक्सर अविनाश सचदेवा की चीटिंग के बारे में बात करती नज़राई है इससे पहले उन्होंने ये खुलासा भी किया था कि रुबीना दिलायक और अविनाश के बारे में उन्होंने एक अलग ही कहानी सुनी थी अविनाश से आपको बता दे पलक से पहले रुबीना दिलायक को डेट कर रहे थे अविनाश सचदेवा इसी बारे में पलक पुर्षवाणे नेक इंटरव्य में बताया कि एविनाश ने उन्हें रुबीना और अपने रिष्टे के बारे में अलगी कहानी बताई थी उनका कहना है कि एविनाश ने उन्हें चीट नहीं किया था कि इन सभी दो इंसिडेंट के बावजूद उन्होंने विनाश पर भरोसा किया था उनसे शादी करने वाली थी और यह उनकी जन्दिके की सबसे बड़ी गती थी तो आप दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही इस बारे में आपका क्या कहना है अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर फॉलू करें झाल को जरूर से वीडियो आपका करें